Welcome back to YouTube channel KnowledgeKida. So friends, M S T C E T twenty twenty one students के लिए, मतलब कि अभी जो इंजीनियरिंग फर्स्ट ईयर के लिए जो एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट्स, उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो इंजीनियरिंग फर्स्ट ईयर के लिए एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, मतलब कि आज से आपके लिए Registration का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, तो उसके जो स्टेप्स हैं हम देखने वाले, साथ ही में आपका एडमिशन प्रोसेस के जो स्टेप्स है, आपको क्या करना है, आज क्या करना है, और आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर पब्लिश किया गया है, तो इसमें जो बताया गया है इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, आपको जो Registration करना है, फॉर्म फिलअप करना है, उसके लिए फ़ीस लगेगी। आपके जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आठ सौ रुपये लगेंगे, और यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी की जो स्टूडेंट्स हैं उनके यहाँ पर सिक्स हंड्रेड रुपीज़ लिए जाएंगे फॉर्म फिलअप करने के लिए, Registration करने के लिए। और साथ ही में आपको जो है यहाँ पर online Registration of application and uploading of required documents by the candidate for admission on website, यहाँ पर आपको दो तारीख से अठारह तारीख तक आपको जो यहाँ पर Registration का प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट करना है आपको। 8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए नंबर। अगर आपको कोई भी यहाँ पर डाउट रहेगा मैथ का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री या बायोलॉजी का, आपको सिंपली इसका आंसर डाउट क्लियर हो जाएगा आपके Whatsapp पर। आपको सिंपली Doubtnut का 8400400400 नंबर कॉन्टैक्ट में सेव कर लेना है। ओपन करके आपके क्वेश्चन का पिक्चर आपको यहाँ पर लेना है, इसे crop करके पाँच सेकंड में आपको Video Solution यहाँ पर मिल जाएगा। और class six to twelfth, IIT-JEE, NEET, CBSE board and other state board, आपको कोई भी डाउट रहेगा क्लियर हो जाएगा आपका डाउट आपके Whatsapp पर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और आप जब यहाँ पर Registration करेंगे, Registration करने के लिए आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे, क्योंकि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर स्कैन होंगे आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस के लिए, ठीक है। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आप अपने साथ ज़रूर रखिएगा, और डॉक्यूमेंट्स का वीडियो मैंने बना दिया है, आप जाके चैनल पर ज़रूर चेक कीजिए आपको क्या डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर लगने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको यहाँ पर ई स्क्रूटिनी होगी आपकी, और ई स्क्रूटिनी होने के लिए आपको जो है, आप जब भी एप्लीकेशन फॉर्म अपना कंप्लीट करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करने के बाद आपका यहाँ पर कंफर्मेशन होगा या नहीं होगा आपको बताया जाएगा। और अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में डॉक्यूमेंट फिलअप करने के बाद में, वेरिफिकेशन करने के बाद में अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ एरर आता है तो आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा कि the status and verification confirmation of the application form shall be available in candidate login along with the receipt cum acknowledgement. मतलब कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में अगर कोई भी यहाँ पर एरर नहीं होगा तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट हो जाएगा। और अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ एरर आता है तो आपको जो है यहाँ पर आपका फॉर्म रिवर्ट दिया जाता है एडिट करने के लिए, मतलब कि आप एडिट कर सकते हैं, आपके जिस भी सेक्शन में यहाँ पर एरर हो चुका है उस सेक्शन का आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। और आप फिर से यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं, रीसबमिट कर सकते हैं कंफर्म करने के लिए। तो फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पर इसी तरह का प्रोसेस होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको Registration करना है, उसके बाद एरर होगा या नहीं होगा आपको बताया जाएगा। आप रीसबमिशन भी कर सकते हैं अगर आपको एरर होगा तो।
को है।
अगर आपको लगता है कि आप फिजिकली यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पर एफ सी सेंटर अवेलेबल है। आपको ऑनलाइन मोड में यहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आपको एफ सी सेंटर में जाना है या फिर ऑनलाइन स्क्रूटिनी वेरिफिकेशन करना है। अगर आपने एफ सी सेंटर सिलेक्ट कर लिया है तो आपको जो यहाँ पर पूरे डॉक्यूमेंट्स लेकर यहाँ पर जो अलाउटेड टाइमिंग आपको दिया है, जो भी एफ सी सेंटर रहेगा, तो उस एफ सी सेंटर पर जाके आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स लेकर यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना है और कंफर्मेशन करके आपको रिसिप्ट कम एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा। तो इस तर, इस तरीका इस तरीके का जो आपका प्रोसेस है वो होगा। मतलब कि जो पहली स्टेप है यहाँ पर दो नवंबर से बीस नवंबर तक आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। तो ये आपकी ये पहली स्टेप है, पूरा आपको वेरिफिकेशन करना है सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट का। एंड आपको जो Registration करना है वो Registration आपको इस ऑफिशियल वेबसाइट पर करना है। ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर Registration करने के लिए आपको इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आप आकर आपको जो है सबसे पहले यहाँ पर देख रहे होंगे न्यू Registration, इस ऑप्शन पर जो है आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अभी जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ऐसा ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि this secret is only for testing purpose, ठीक है। और registration window is not open till now, मतलब कि टेस्टिंग पर्पज़ चल रहा है, इस वेबसाइट पर टेस्टिंग चल रही है यहाँ पर Registration की, ठीक है। जब भी यहाँ पर ओपन होगा मैं आपको अपडेट ज़रूर दूंगा और Registration कैसे करते हैं ये भी बताऊंगा। तो चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि आगे भी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ में देने वाला हूँ। Thank you for watching this video.